Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज मैं शेयर करूंगी पंद्रह खूबसूरत फूलों के पौधे जिनके सीड्स आप अभी लगा लेते हैं तो पूरी सर्दियों में आप इन फूलों का आनंद ले सकते हैं और आपका गार्डन पूरा ही फूलों से भर जाएगा। ये सारे ही फूल बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग करने वाले हैं और इनका अभी लगाने का सही समय आ चुका है। अभी ये बड़े ही ईज़िली ग्रो हो जाएंगे। ये सभी सर्दियों के बीज आपको ऑनलाइन भी मिल जाएंगे और आसपास कोई नर्सरी है तो वहाँ से भी सीड्स आप ला सकते हैं। इन्हें किस तरह से ग्रो करना है वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगी। लिस्ट का पहला प्लांट है मैरीगोल्ड गेंदा। इन्हें भी बीज से उगाने का बिल्कुल सही समय है। गेंदे के फूल बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगते हैं, कई कलर्स वैरायटी में आते हैं और ढेर सारी फ्लावरिंग करते हैं। गेंदे के फूलों को पूजा पाठ में, डेकोरेशंस में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इनके बीज इनके सूखे हुए फूल और सूखी हुई मालाओं से मिल जाते हैं और अगर आप उन्हें लगा लें तो ढेर सारे मैरीगोल्ड के पौधे फ्री में ही मिल जाते हैं। आप चाहे तो ऑनलाइन भी सीड्स मंगा सकते हैं। अगर आप इन्हें अभी ग्रो कर लें तो विंटर्स में आपका गार्डन फूलों से भर जाएगा। नेक्स्ट है नेस्टर्सियम। इनके फूल भी बहुत ही खूबसूरत होते हैं। इनके बीज थोड़े बड़े साइज़ के होते हैं और जहाँ भी बीज गिरते हैं वहाँ खुद ही नए पौधे तैयार हो जाते हैं। इनके पौधों को हम छोटे पॉट में और हैंगिंग बास्केट्स में लगाते हैं तो बहुत ही सुंदर लगते हैं और इसे ग्राउंड कवर के रूप में भी लगाया जाता है। इनके सुंदर और सुगंधित फूल हनी बीज और मधुमक्खियों को भी अट्रैक्ट करते हैं, तो इसे भी आप अभी beejo se ज़रूर लगा लें। हॉलीहॉक भी काफ़ी सुंदर फूलों का पौधा है। इनके फूल बहुत सारे कलर्स में आते हैं, गुच्छों में इनके फूल खिलते हैं और बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं और तितलियों और मधुमक्खियों को भी आकर्षित करते हैं। फूल काफ़ी बड़े साइज़ में होते हैं। ये पौधा काफ़ी हार्डी होता है और बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं पड़ती। इनके सीड्स अभी आप October-November में लगा लें और यदि नर्सरी में छोटे पौधे मिले तो उसे भी लगा लें। ये फूल जून जुलाई तक खिलते रहते हैं, तो इसे आप अभी सीड से ज़रूर लगा लें। नेक्स्ट है फ्लाक्स। इनके भी flowers बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। इन्हें भी beejo se बहुत ही आसानी से उगाया जाता है। इनके flowers बहुत ही खूबसूरत होते हैं और इनमें भीनी भीनी खुशबू भी होती है। ये जो flowers हैं हनी बीज और बटरफ्लाइज को भी अट्रैक्ट करते हैं, तो इन्हें भी अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। नेक्स्ट है डायंथस। इनके भी flowers बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, छोटे-छोटे होते हैं और गुच्छों में खिलते हैं। इसे भी बीज से लगाने का बिल्कुल सही समय है। इसे कटिंग से भी लगा सकते हैं, अगर कहीं से कटिंग मिल जाए तो इसे लगा लें। ये भी छोटे-छोटे गमलों में, हैंगिंग बास्केट में बहुत अच्छे से चलते हैं। इसे ग्राउंड कवर के लिए भी लगाया जाता है। इनके फूल बहुत ही आकर्षक लगते हैं और हनी बीज को भी अट्रैक्ट करते हैं, तो इसे भी अभी ज़रूर लगा लें। नेक्स्ट है गजानिया। इसे भी इन दिनों सीड से इजीली ग्रो किया जाता है। इनके फूल भी हमारे गार्डन की खूबसूरती को बहुत ज़्यादा बढ़ाते हैं। इनके फूलों के कलर वेरिएशन बहुत ही खूबसूरत लगते हैं और बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। हैंगिंग बास्केट में और ग्राउंड कवर के लिए बहुत ही अच्छा होता है। यह जनवरी लास्ट में बहुत हैवी फ्लावरिंग करता है और अप्रैल तक बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है, तो इसे भी अभी ज़रूर लगा लें। नेक्स्ट प्लांट है कैलेंडुला। कैलेंडुला का पौधा गेंदे के पौधे की तरह ही होता है। इसमें भी आपको पीले ऑरेंज रंग के फूल खिलते नज़र आते हैं। मल्टीपल पेटल वाला फूल होता है और इसके फूल काफ़ी समय तक खिले रहते हैं। जब एक बार खिल जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। छोटे गमलों में भी काफ़ी अच्छे से ग्रो करता है और beejo se इसे आसानी से ग्रो किया जाता है, तो इसे भी आप अभी लगा लें। नेक्स्ट प्लांट है टेरोनिया। टेरोनिया के फूल भी काफ़ी खूबसूरत लगते हैं और ये भी सीड से बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाते हैं। ये भी प्लांट बहुत ही बढ़िया प्लांट है, इन्हें ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं पड़ती और अगर बारिशों में और गर्मियों में इन्हें बचा ले तो पूरे ही साल बने रहते हैं। इनके फूल भी हमारे गार्डन में काफ़ी कलर और खूबसूरती ऐड करते हैं, तो इन सर्दियों में आप इनकी भी सीडलिंग ज़रूर कर लें। अगला प्लांट है एलाइसम। ये पौधे भी बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, छोटे छोटे flowers होते हैं और बहुत ही अच्छी भीनी भीनी खुशबू छोड़ते हैं। ये फूल वाइट, पर्पल, रेड कई सारे कलर्स में आते हैं और बहुत ही कम देखभाल में अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। छोटे पॉट्स में भी बहुत अच्छे से ग्रो करता है। हैंगिंग बास्केट में और ग्राउंड कवर के लिए बहुत ही अच्छा पौधा है, बहुत ही प्यारा लगता है और सीड से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। नेक्स्ट प्लांट है पेंसी। पेंसी के भी फूल बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, कई कलर्स में आते हैं। फूलों का आकार छोटा होता है लेकिन इसमें डबल शेडेड रंगों के फूल खिलते हैं जो देखने में बेहद खूबसूरत होते हैं। तो पेंसी को भी लगाने का ये बिल्कुल सही समय है, अगर आप सीड से लगाना चाहते हैं। बहुत ही प्यारा प्लांट होता है। नेक्स्ट प्लांट है ब्यूटीफुल पिटूनिया। पिटूनिया सर्दियों का बेस्ट फ्लावरिंग प्लांट है। इतनी हैवी फ्लावरिंग करता है, इसमें काफ़ी सारे कलर्स आते हैं, बहुत ही खूबसूरत फूल होते हैं। सिंगल पेटल और डबल पेटल में आता है, लेकिन सिंगल पेटल में बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग होती है। वाइट कलर बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करता है, उसके बाद पिंक कलर। अगर इन्हें हम अच्छे से देखभाल कर लें तो इनसे हम मई जून तक फूल ले सकते हैं। नेक्स्ट है बरबीना। बरबीना भी सर्दियों में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। इनके छोटे-छोटे फूल होते हैं जो गुच्छों में खिलते हैं, अनेक कलर्स वैरायटी में आते हैं और बेहद खूबसूरत दिखते हैं। छोटे-छोटे गमलों में भी बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं। तो अगर विंटर्स में बहुत अच्छी फ्लावरिंग चाहिए वो भी बिना खास देखभाल के, तो बरबीना को अभी ज़रूर लगा लें। ये बिल्कुल परफेक्ट टाइम है इन्हें beejo se ग्रो करने के लिए। नेक्स्ट है क्राइसेंथेमम या गुलदाउदी। ये भी सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग करते हैं। इनके फूल भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत कलर्स वैरायटी में आते हैं और हमारे गार्डन को बहुत ही ज़्यादा कलरफुल आकर्षक बनाते हैं। गुलदाउदी को लगाने का ये बिल्कुल सही समय है। इनको आप अभी बीज से लगा सकते हैं और अगर आपको इनकी कटिंग मिल जाए तो उसे भी अभी लगा लें। सैंड में लगाएं, बहुत ही ईजिली लग जाते हैं। नेक्स्ट प्लांट है साल्विया। यह भी बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। इसे भी आप अभी beejo se आसानी से उगा सकते हैं। साल्विया भी बहुत सारे कलर्स वैरायटी में आता है। रेड कलर सबसे कॉमन होता है। बहुत ही खूबसूरत फूल स्टॉक पर गुच्छों में आते हैं। इनके बीज बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाते हैं, तो इन्हें भी आप ज़रूर लगाएं। नेक्स्ट है एस्टर।
इसके छोटे छोटे खूबसूरत फूल होते हैं और आमतौर पर लाल, गुलाबी, बैंगनी, नीले, पीले रंगों में खिलते हैं। इनके छोटे छोटे पेटल्स होते हैं कुछ कुछ डेजी जैसे दिखते हैं, फूलों में शाइन होती है। इनके प्लांट्स छोटे होते हैं तो इन्हें आप ग्रिल पर और हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं। ये भी Flowers हमारे गार्डन में बहुत ही ज़्यादा कलर और खूबसूरती को बढ़ाते हैं तो इन्हें भी आप इन सर्दियों सीड्स से ज़रूर ग्रो कर लें। मिट्टी में बीज लगाते समय हमें मिट्टी का बहुत ध्यान रखना होता है। सीडलिंग के लिए मिट्टी वेल ड्रेन्ड और पोरस तैयार करनी चाहिए। इसके लिए दो हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद मिला लें। अगर आपके पास कोकोपीट या सैंड है तो वो भी मिला सकते हैं। इस तरह से वेल ड्रेन मिट्टी में हम बीजों को लगाएँगे। उंगली की सहायता से मिट्टी को हल्के से प्रेस करके हल्के से बीज को उसमें डाल देंगे और बीजों को इस तरह से एक एक करके हमें लगाना है। सीड्स को एक से दो इंच से ज़्यादा गहराई में नहीं लगाना है और फिर बीजों को मिट्टी की पतली परत से ढक देंगे। पानी का भी हमें बहुत ध्यान रखना होता है। मिट्टी में पानी स्प्रे बॉटल से या हाथ से पानी का छिड़काव करना है और मिट्टी में नमी बनाए रखना है। अगर तेज़ धार से पानी देंगे तो बीज अपनी जगह से हट जाएँगे, फिर अच्छे से ग्रो नहीं होंगे। तो इस तरह से बीजों को लगाएँगे तो वे अच्छे से ग्रो हो जाते हैं और बहुत ही जल्दी पौधे तैयार हो जाते हैं। ये थे वो सारे फ्लावरिंग प्लांट्स जिनके बीज अभी आप ग्रो कर लें तो सर्दियों में आपका गार्डन फूलों से भर जाएगा। ये सारे ही पौधे ऐसे हैं जिन्हें आप बड़े ही आसानी से घर पर ही ग्रो कर सकते हैं। तो ये सीड्स आप ज़रूर लगाइएगा ताकि विंटर्स में आपका गार्डन फूलों से भरा रहे। फ्रेंड्स, आशा ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।